हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Gibbs free energy के बारे में। अब ये वर्ड ही अजीब सा, फ्री एनर्जी, लेकिन कुछ और चीज़ है ये। गिब्स भाई साहब ने ये हमें थ्योरी दी है, ये क्यों दी है इसका रीज़न हम समझते हैं, क्योंकि रीज़न ही नहीं पता तो भाई करना क्या है। ठीक है, एक तो यही नहीं समझ आता कि करना क्यों है, कि क्या फायदा हो जाएगा Gibbs free energy से, ये हो जाएगा। देखो भाई, एक बड़ी जबरदस्त चीज है, वो है स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन क्या होता है पहले तो ये समझें। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन वो होता है कि जो अपने आप हो जाए, आप चाहे वो चीज चाहो चाहे ना चाहो, लेकिन नेचर ने अपने आप वो चीज कर देनी है। आप रोकना चाहो वो अलग बात है कि मैं रोकना चाहता हूं, कुछ करूंगा, उसके लिए भी कुछ करना पड़ेगा। अगर आप कुछ नहीं करोगे तो वो चीज हो जाएगी। ओके, जैसे आ, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। देखिए, the rusting of nail, जैसे हम आ, लोहे की चीज पड़ी है उसके ऊपर जंग लग रही है, इसको रोकना चाहो तो आप रोक सकते हो, पेंट करो, ये करो, लेकिन अगर रोकोगे नहीं तो वो रस्ट लगेगी लगेगी। ऐसी सिचुएशन है। तो ये कौन सा है? स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, स्पॉन्टेनियस काम हो रहा है, अपने आप हो जाए जो, क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं है, ये तो होगा ही होगा, कुछ ऐसा ये ये रोक नहीं सकते हैं चीजों को। तो ये नेचर है, ठीक है, नेचर है, इसको रोका नहीं जाता, स्पॉन्टेनियस। और क्या है एग्जांपल, और एग्जांपल देख ले, हमारे पास रस्टिंग का हो गया, आइस मेल्टिंग का लगा लीजिए कि आपने आइस निकाली, रखी बाहर, पिघल जाएगी। भाई मत पिघल, हम रोकन भाई मत पिघल, मत पिघलेगी ये तो कुछ नहीं कर सकते। आपके पास चाय पड़ी है, ठंडी होगी, ठीक है, शुगर है, पा, पानी है, उसमें शुगर डाली, शुगर पिघल गई, चाय पड़ी है, ठंडी हो गई। ये सब कुछ काम अपने आप हो रहे हैं, इसको कहते हैं स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस। चीजें वो क्यों हो रही हैं, तो ये जो हो रही हैं उसको समझाने के लिए गिब्स भाई साहब आ गए, और गिब्स भाई साहब ने रिएक्शंस को बताया कि क्यों होती हैं। जैसे ये एग्जांपल भी अच्छी है, ये आग में आग चल रही है, मान लीजिए लकड़ी में आग, तो ये हीट बाहर आ रही है, ये क्यों आ रही है, ये क्यों हो रहा है सब कुछ, तो स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस। और क्या, और भी बहुत सारी हैं यार मेरे पास एग्जांपल्स। तो हाइड्रोजन क्लोरीन मिलेगा, हाइड्रोजन क्लोराइड बना लेगा, सल्फर डाइऑक्साइड ऑक्साइड बनेगा, सल्फर ट्राइऑक्साइड बना देगा, अपने आप आयरन ऑक्सीजन मिलेगा, आयरन ऑक्साइड बना लेगा, अपने आप चलेगा। ये सब कुछ एग्जांपल है, ठीक है। तो ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है। अब हुआ क्या, सबसे पहले इन्होंने ये सोचा, अच्छा स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो रहा है, भाई रीजन है इसका, मुझे पता लग गया क्या, decrease in enthalpy, enthalpy decrease हो रही है। एंथैल्पी कभी किसी चीज की डिक्रीज होगी, एंथैल्पी पहली बात तो भाई साहब एंथैल्पी पता होना चाहिए क्या होता है। एंथैल्पी is like क्या है कि किसी बॉडी के अंदर कितना कंटेंट है, एनर्जी कितना, हीट या एनर्जी कितना है उसके पास। देखिए इसमें बहुत ज्यादा डीप नहीं जाऊंगा, ठीक है, कुछ चीजें आप मेरे चैनल पे ढूंढ सकते हो, enthalpy gear institute YouTube search में ऊपर लिख देना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। H is equal to U plus PV होता है, तो ये मेरे पास एंथैल्पी जो है वो डिक्रीज कर रही है किसी चीज की, ठीक है। तो जैसे कि यही कह ले कि आग चल रही है जैसे, या आपकी चाय जो है वो ठंडी हो रही है, चाय है, चाय का कप पड़ा है और वो इस तरह से चाय ठंडी हो रही है, बाहर हीट निकल रही है, मतलब इसकी एंथैल्पी कम हो रही है। एंथैल्पी पहले मान लीजिए इसमें 100 थी, अब रह गई है 90, तो कम हो रही है, तो इसके कारण कहते हैं कि एंथैल्पी कम हो रही है, इसलिए ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। लेकिन एक आ गया, अच्छा भाई साहब ये देखो, अब मेरे पास आइस पड़ी है, हीट तो अंदर आ रही है, बाहर से हीट उठाई और ये करके और ये लिक्विड बन गया, लो भाई साहब अब कर लो, पकड़ लो, अब एंथैल्पी तो बढ़ रही है, अब क्यों हो रही है? अच्छा यार ये तो गलत हो गया, बेइज्जती हो गई, बंदे की बेइज्जती हो गई यार, क्या करें, <laughs> चलो गलती हो गई भाई, अब क्या कर सकते हैं। एक और आ गया, मैं बताता हूँ, कहता कारण क्या, क्या, क्या कारण क्या है। अच्छा यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ, ये जो एग्जांपल दी मैंने आपको, जैसे हीट अंदर आती है, किसी चीज में अंदर आती है उसको हम एंडोथर्मिक कहते हैं, और जब हीट बाहर जाती है उसको एक्सोथर्मिक कहते हैं। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन को बोला गया, उन्होंने एक्सोथर्मिक बोला गया कि हमारे पास जब हीट बाहर जाएगी और एंथैल्पी कम होगी तो ये होगा, ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में होगा। लेकिन मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, हीट अंदर आ रही है तो एंडोथर्मिक है, फिर कैसे स्पॉन्टेनियस हो रहा है? तो कहता बेइज्जती हो, दूसरा आ गया, दूसरा कहता है एक बात बताता हूँ, एक और रीजन बताता हूँ आपको, ये है क्या, due to increase in entropy, entropy बढ़ रही है। अब फिर वही बात आ जाती है अपने बच्चे, सर अब ये एंट्रोपी क्या है? तो भाई प्लीज प्लीज ऊपर यूट्यूब के सर्च में लिखो एंट्रोपी gear institute, मेरी वीडियो है, बड़े आराम से समझो, सारा एंट्रोपी समझ आ जाएगा। डिसऑर्डर बढ़ रहा है, चीजों का डिसऑर्डर बढ़ रहा है। डिसऑर्डर बढ़ने का मतलब अगर वो एक अरेंज में कोई आइटम पड़ी है, कोई चीज अरेंज में पड़ी है और अरेंजमेंट खराब हो रही है उसकी, रैंडमनेस बढ़ना, एंट्रोपी बढ़ रही है। और देखिए इसका भी उल्टा आ जाता है कि अगर एंट्रोपी कम हो फिर भी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो जाती कई बार। जिस तरह ये एग्जांपल देखिए, चाय जो है अब ठंडी हो रही है तो इसके में से हीट बाहर जा रही है, हीट बाहर जाती है तो एंट्रोपी भाई साहब कम हो रही है। एंट्रोपी अगर कम हो रही है फिर भी ये कौन सी है रिएक्शन, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो रही है। तो आप समझे, इस थ्योरी को भी गलत साबित कर दिया कि भाई साहब एंट्रोपी अगर कम हो रही है फिर भी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो रही है तो बड़ी प्रॉब्लम है। लिए अगेन हमारे पास बहुत सारी ऐसी एग्जांपल्स आ जाते हैं जिसमें एंट्रोपी कम हो रही है लेकिन फिर भी रिएक्शन हो रही है, एंट्रोपी कम हो रही है लेकिन फिर भी रिएक्शन हो रही है। तो यहां पे फिर इनको क्या करना पड़ा, ये भाई साहब आए गिब्स कि एंथैल्पी बढ़ेगी या एंट्रोपी कम होगी, ये दोनों चीजें छोड़ो, ये दोनों चीजें छोड़ो, ये एक नई इक्वेशन लो, ये एक नई इक्वेशन लो जिसमें मैं बता देता हूं भाई साहब क्या कि ये फॉर्मूला में डाल दो वैल्यूज। एंथैल्पी का चेंज देखो, ये इसका चेंज है गिब्स, गिब्स का जो चेंज होता है यहां देते हैं change in Gibbs free energy.
डेल्टा एच जो है एंथैल्पी का चेंज, टी है एब्सोल्यूट टेम्परेचर और डेल्टा एस है एंट्रोपी का चेंज। कहता है भाई साहब आपकी एंट्रोपी बढ़े कम हो जैसा भी हो, यहां वैल्यू डाल दो, टेम्परेचर जो है यहां डाल दो, डेल्टा एच बढ़े कम हो जो भी हो यहां वैल्यू डाल दो। अगर इनका टोटल प्लस माइनस करके अगर माइनस आ गया, ये नेगेटिव में आ गई, डेल्टा जी नेगेटिव में आ गया, तो भाई साहब वो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी। वो क्या होगी? स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी, वो अपने आप हो जाएगी रिएक्शन, स्पॉन्टेनियस होगी, उसको आप रोक नहीं सकोगे। क्यों? इसमें आपने ये वैल्यू दे दी और ये यूनिवर्सल हो गया और उसके बाद ये काम खत्म हो गया। अरे इधर मैं बताता हूँ, ये कर, ऐसा कर, है ना, ये अब अब बता, हमने डेल्टा एच देखा, उसका डेल्टा एस देखा, change in enthalpy, change in entropy देखा, डाल के देखा नेगेटिव आ रहा है, हाँ स्पॉन्टेनियस है ये। और अगर उसने बोलते हैं स्पॉन्टेनियस होगा, अपने आप होगी, वो अपने आप रिएक्शन होने लगी। तो गिब्स भाई साहब ने टेंशन अपनी खत्म कर दी। गिब्स भाई साहब, मैं मतलब मैं देखो बहुत सारी चीजें इसमें कि ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, वो पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, उसमें नहीं जा रहा अभी, मैं वीडियो को शॉर्ट रख रहा हूं। आपने बस इतना समझना है भाई साहब कि Gibbs free energy क्यों करनी है, क्यों, रीजन पता लग गया। डेल्टा जी अगर आ गया नेगेटिव तो भाई साहब ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। ये होता है Gibbs free energy के बारे में। I hope कि ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी, और अगर आपको पसंद आई वीडियो तो एक बार लाइक का बटन दबा दीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको ये चीज़ समझ आई या नहीं आई। और अगर आप SSC JE की तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिंक दे रहा हूँ, आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं मेरी ऐप और आप मेरे से तैयारी कर सकते हैं SSC JE की। Thank you so much.